92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan ऋचा अनिरुद्ध के साथ।
अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो अपने इलाके की किसी परेशानी से जूझ रहे हैं, हाल बेहाल हैं और ढूंढ रहे हैं अपने विधायक को, तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि Dilli Meri Jaan में हर थर्सडे दिल्ली के एक विधायक स्टूडियो में आएंगे आपके सवाल, आपकी समस्याएं, आपके सुझाव सुनने के लिए। नमस्कार, 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan. मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और ये है हमारी खास कैंपेन बोल दिल्ली बोल। आज किस इलाके की बारी है? मंगोलपुरी की। थोड़ा सा बता दूं आपको मंगोलपुरी के बारे में। नॉर्थ वेस्ट दिल्ली यानी उत्तर पश्चिमी दिल्ली का विधानसभा क्षेत्र है ये। हमेशा से कांग्रेस का गढ़ माना गया है। राजकुमार चौहान यहाँ से चार बार एमएलए रहे, लेकिन 2013 के चुनाव में और 2015 के चुनाव में दोनों में ही आम आदमी पार्टी की राखी बिड़लान राजकुमार चौहान को हराकर यहाँ की विधायक बनी है। हाल ही में राखी को एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी गई है। दिल्ली विधानसभा की डेप्यूटी स्पीकर बन गई है वो। बहुत बहुत बधाई उनको। और आपको बता दूं कि अब से बस कुछ ही देर में राखी बिड़लान हमारे स्टूडियो में होंगी मंगोलपुरी के लोगों की समस्याएं और परेशानियां सुनने के लिए। अगर आपके पास कोई सवाल है, कोई शिकायत है, तो आप मुझे कॉल लगाइए तीन नौ नौ दो सात नौ दो सात पर। और देखिए, चाहे रास्ते कितने भी ऊंचे नीचे क्यों ना हो, हम सब हम सफर हैं, साथ मिलकर चलेंगे तो रास्ता थोड़ा आसान हो जाएगा। गुड मॉर्निंग, मैं हूं ऋचा अनिरुद्ध। भाई ये गाना तो आज मुझे स्टूडियो में अपनी मेहमान के लिए गाना चाहिए। तुम आ गए हो, नूर आ गया है। नमस्कार, 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan. मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और आज मेरी मेहमान कौन है? मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। राखी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Dilli Meri Jaan में।
Thank you.
बहुत बहुत बधाई, आप डेप्यूटी स्पीकर बन गई हैं अब तो दिल्ली विधानसभा में।
जी बिल्कुल।
राखी, बोल दिल्ली बोल कैंपेन है ये हमारा, आप जानती हैं। आपके क्षेत्र के लोगों से हमने कहा कि कॉल लगाएं, कोई भी परेशानी है, समस्या है, आप तक पहुंचाएं और आप उसके सोल्यूशन निकालेंगी। पहला सवाल सुने।
जी।
दीपेंद्र बोल रहा हूँ मंगोलपुरी विधानसभा से। मैं हमारी विधायिका से पूछना चाहूंगा कि मंगोलपुरी में आजकल रेप और महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है। पूरे मंगोलपुरी में ही सीसीटीवी कैमरे अभी बंद पड़े हुए हैं, लगे नहीं हैं, केबल्स बिछी हुई हैं थोड़ी बहुत, तो उनका आज क्या हुआ? दो साल से ऊपर हो गए।
दीपेंद्र, सवाल के लिए thank you, लेकिन आपको बता दूं कि चाहे महिला ही क्यों ना हो, वो विधायक होती है, विधायिका नहीं होती। राखी, क्या हो रहा है सीसीटीवी कैमरे का?
बिल्कुल, दीपेंद्र जी ने बहुत अच्छा सवाल पूछा और मैं इसके लिए बता दूं कि जो है अभी 17 जून को ही मैंने हमारे नॉर्थ वेस्ट के जो माननीय एमपी जी हैं उनके साथ डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी में पुलिस के सभी विभाग जो हैं उनके साथ मीटिंग ली और उनको मैंने बताया लगातार तीन घटनाएं बैक टू बैक तीन महीने के अंदर घटी हैं रेप की, संजय गांधी हॉस्पिटल में, एफ ब्लॉक में और के ब्लॉक के अंदर।
हम्म।
मैंने उनसे रिपोर्ट मांगे कि इतनी लापरवाही कैसे हो रही है और उन्होंने पूरा इस बात की जो है श्योरिटी ली है कि तीनों आरोपियों को कड़ी से कड़ी सज़ा देकर जो है सलाखों के पीछे भेज दिया है और भविष्य में ऐसी कोई घटना ना दोहराई जाए उसके लिए हम सिविल सेल्फ डिफेंस कोर्सेज का छोटी छोटी सभाओं का आयोजन कर रहे हैं पुलिस के साथ मिलकर। इसके अलावा सीसीटीवी का बता दूं कि जब हमने सीसीटीवी लगवाने के लिए अपनी पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर कॉन्ट्रैक्ट दिया था तो वो एक ईसीआई कंपनी थी जिसने पूरा टेंडर लिया था और उसने अपनी सर्विसेज बेहतर नहीं दी। ईसीआईएल कंपनी को जो है लगातार कॉरस्पॉन्डेंस किया जा रहा है, कंपनी के जीएम से और मैनेजर वगैरह से सबसे बात हो रही है और कल ही इसका अपडेट लिया है। इसमें एक तीन लोगों की कमेटी बनाई जा रही है जिसमें एक पीडब्ल्यूडी का मेंबर होगा, कंपनी का खुद का मैनेजर होगा और एक हमारा लोकल, चाहे वो पार्टी का वॉलंटियर हो या लोकल कोई भी मंगोलपुरी का सामान्य व्यक्ति हो जो जनहित में काम करना चाहता है। कि ये जगह जगह जाकर चेक करेंगे कि सीसीटीवी कैमरा क्यों नहीं काम कर रहे, क्या कारण है। मैं आपके रेडियो के माध्यम से इस बात का मैं पूरी श्योरिटी देना चाहती हूँ दीपेंद्र जी को, दो से तीन महीने के अंदर मंगोलपुरी का हर एक सीसीटीवी कैमरा जो चप्पे चप्पे पे लगा हुआ है पूर्ण रूप से काम करने लग जाएगा। धन्यवाद।
मतलब कैमरे लग चुके हैं लेकिन काम नहीं कर रहे हैं, ये प्रॉब्लम है, या लगे ही नहीं है कई जगहों पे
बिल्कुल नहीं, कैमरे एक्चुअली ऋचा जी लग चुके हैं और वो स्टार्टिंग के 10-15 दिन उन्होंने आ, काम किया, अच्छी सर्विस दी।
काम किया। हम्म।
अचानक से पता नहीं कैमरों में क्या हुआ, वायर में कहीं कटिंग हुई, उसकी वजह से सारे के सारे कैमराज जाम हो गए, काम नहीं कर रहे। उसके लिए हम लगातार लिख रहे हैं, बहुत जल्दी इसका जो हम सॉल्यूशन निकाल पाएंगे।
चलिए दीपेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया ये समस्या उठाने के लिए मंगोलपुरी से। अगर आप लोग भी मंगोलपुरी में रहते हैं और कोई समस्या है वहाँ की जो विधायक तक पहुँचाना चाहते हैं तो राखी बिरला यहाँ स्टूडियो में है आपकी समस्याएं सुनने के लिए। कॉल लगाइए तीन नौ नौ दो सात नौ दो सात पर। यह है Dilli Meri Jaan और मैं हूँ आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध। गुड मॉर्निंग। भाई, अगर आपको भी लगता है कि आपके इलाके में सब कुछ गोलमाल चल रहा है और कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही, तो उस गोलमाल को ठीक करने का एक मौका हम आपको दे रहे हैं। बोल दिल्ली बोल। नमस्कार, 92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan. मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और ये है हमारी खास कैंपेन बोल दिल्ली बोल, जिसमें हर थर्सडे दिल्ली का एक विधायक हमारे स्टूडियो में होगा। आज मेरे साथ स्टूडियो में है मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। सुनते हैं उनके इलाके से अगली समस्या क्या आई है।
गुड मॉर्निंग ऋचा, मेरा नाम पवन कुमार, मैं मंगोलपुरी वार्ड छियालीस में रहता हूं और मेरा सवाल राखी बिरलान जी से ये है कि जो बरसातों के सीजन से पहले सीवर की सफाई हुआ करती थी, हमारे वार्ड के अंदर कहीं पर भी कोई भी सीवर की सफाई अभी तक नहीं हुई। उससे बहुत प्रॉब्लम होती है। ओवरफ्लो तो इतने होते हैं जी, लोगों के घर के आगे इतना पानी इकट्ठा हो जाता है कि पैदल भी आप घर में से नहीं निकल सकते। मैं कई बार इनके ऑफिस में जाता हूँ सीवर की प्रॉब्लम लेके, तो इनके वहां से ये कह दिया जाता है आप कौन से ब्लॉक से आए हैं, तो हम इनको हमने इनको बताया कि हम जी ब्लॉक से आए हैं, तो उन्होंने बोला जी जी ब्लॉक का एरिया तो आपकी निगम पार्षद देखते हैं, आप उससे जाके सीवर की कंप्लेंट कराइए, जो कि सीवर का काम इनका खुद का है। अगर आप इस इस विषय में कुछ करेंगे तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा।
पवन जी, अगर आपके साथ ऐसा कोई एक्सपीरियंस हमारे ऑफिस में हुआ है कि आप समस्या लेकर आए हैं और कोई किसी ने आपको इस तरह से रूड आंसर दिया है, तो सबसे पहले मैं आपसे उसके लिए माफ़ी मांगती हूँ।
और ऐसा कतई नहीं है, पूरी विधानसभा के अंदर सीवर्स की लगातार, नालों की लगातार सफाई चल रही है। मानसून से पहले, बरसात से पहले पूरी विधानसभा में मेरी में नालों की सफाई, चाहे वो पीडब्ल्यूडी के नाले हों, एमसीडी के नाले हों, डिसिल्टिंग का काम लगातार चल रहा है।
हम्म। ठीक है।
मशीनों के द्वारा बड़ी बड़ी पाइपलाइंस का जो सीवर की हैं उनका जो है सफाई का काम लगातार चल रहा है। लेकिन एक साथ पूरी विधानसभा को एक दिन में या एक हफ्ते में कवर करना मुश्किल होता है।
हम्म हम्म। हम्म।
हो सकता है ये जो सज्जन जिन्होंने ये सवाल पूछा है इनकी किसी भी कारण से रह गया हो, इनका एरिया रह गया हो, तो मैं आपके रेडियो के माध्यम से और ऋचा की आवाज़ के माध्यम से कहना चाहती हूँ कि आप अपना घर का एड्रेस दे दीजिए और आप हमारा helpline number eight five triple eight double three four one two, इस पर मैं स्वयं उपलब्ध रहती हूँ।
एरिया में भी ना हुआ हो। हम्म। हम्म।
आप इस पर भी कॉल कर कर जो है मुझे डायरेक्ट बात कर सकते हो और अपनी समस्या से अवगत करा सकते हैं। फ़ोन नंबर मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, eight five triple eight double three four one two. और कैसा अगर कोई बुरा आपका एक्सपीरियंस मेरे ऑफिस में रहा है उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ और अपने जितने भी ऑफिस स्टाफ है उन्हें हिदायत देती हूँ कि इस प्रकार की आगे से वो रिप्लाई ना करें। धन्यवाद।
चलिए पवन का फ़ोन नंबर मैं आपको दे दूंगी राखी, अगर आप उनसे पर्सनली बात भी करना चाहें, उनका एग्जैक्ट एरिया लेना चाहें। बहुत बहुत शुक्रिया पवन फ़ोन लगाने के लिए। अगर आप लोग भी मंगोलपुरी में रहते हैं और कोई शिकायत है जो अभी तक आप विधायक तक नहीं पहुंचा पाए हैं तो आज पहुंचा दीजिए। कॉल लगाइए तीन नौ नौ दो सात नौ दो सात पर। यह है Dilli Meri Jaan, मैं हूं ऋचा अनिरुद्ध और मेरे साथ हैं मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। और आज दिल्ली का मौसम काफ़ी मस्ताना है वैसे। भाई जहां चार यार मिल जाएं उनकी रात तो गुलजार हो जाती है, लेकिन अगर सड़क पर लोग खुलेआम शराब पीते हैं तो सड़क पर गुजरने वाले लोगों की रात कई बार परेशानी भरी हो सकती है, जिसे हम सब दिल्ली वालों को मिलकर रोकना है। 92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan, मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और बोल दिल्ली बोल कैंपेन में आज मेरे स्टूडियो में मेरे साथ हैं मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान और शराब के मुद्दे से ही जुड़ा हमारा अगला सवाल आया है राखी के लिए। सुनते हैं क्या सवाल है।
राखी जी नमस्कार, मैं एम ब्लॉक मंगोलपुरी में रहता हूँ। मंगोलपुरी की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है यहाँ का नशा। हर गली में शराब बिकती है, हर पार्क में गांजा खुलेआम मिलता है, जिसकी वजह से सबसे ज्यादा क्राइम बढ़ा हुआ है। इसके अगेंस्ट आज तक किसी भी विधायक, निगम पार्षद, पुलिस ने कुछ भी नहीं किया है। क्या आपकी सरकार या आप इसके खिलाफ कुछ एक्शन ले रहे हैं?
नमस्कार सर, और आपने बहुत ही अच्छा सवाल मंगोलपुरी के बच्चों से जुड़ा हुआ और मंगोलपुरी के लोगों की सुरक्षा का सवाल आपने पूछा है। और मैं आपको बता दूं कि अभी 17 जून को ही मेरी जो है पुलिस के सभी डिपार्टमेंट्स के लोगों के साथ मीटिंग हुई। मैं लगातार दो ढाई साल से इस समस्या पर काम कर रही हूँ, पुलिस से भी मिल रही हूँ और लोकल एनजीओज़ हैं उनसे भी बात कर रही हूँ कि किस प्रकार से इस समस्या पर काबू पाया जाए, क्योंकि आप भी जानते हैं जिस तरह से ओपन में शराब बिकने का काम है, खुले में नशा बिकने का काम है, ये डायरेक्ट रूप से जो कंट्रोल करने की जिम्मेवारी जिसकी बनती है वो दिल्ली पुलिस है। मैं लगातार मिल रही हूँ पुलिस से और मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द इस पर काबू पा लिया जाएगा।
कुछ अवेयरनेस कैंपेन्स भी मुझे लगता है ऑर्गेनाइज होनी चाहिए आपके एंड से राखी, जहां पर बच्चों को खासकर स्कूलों में युवाओं को अवेयर किया जाए नशे के खतरे के खिलाफ।
नहीं, बिल्कुल, जब मैं स्कूल्स में बच्चों से मिलती हूँ, असेंबली में बच्चों से बात करती हूँ, अपनी मोहल्ला सभाएं करती हूँ, तो जब मैं ज़रूर बताती हूँ कि नशा किस प्रकार से समाज को, युवाओं को ख़त्म करता जा रहा है। हमने मार्च भी निकाला था पिछले साल नशे के खिलाफ, ड्रग्स के खिलाफ, तो उसे जो है दोबारा हम शुरू करेंगे।
हम्म। हम्म।
और मैं बस यही कहूँगी कि ये जो शराब है, नशाखोरी है, ये सिर्फ डिपार्टमेंट और सिर्फ पॉलिटिकल लोगों के हैंड पर ख़त्म नहीं हो सकता। इसके लिए लोकल जनता को अवेयर होना पड़ेगा, आगे आना पड़ेगा, इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी। तो मैं चाहती हूँ कि जिसने भी ये सवाल पूछा है वो साहब आएँ, मुझसे मुलाकात करें और फिर एक पूरी स्ट्रैटेजी बनाते हैं कि किस प्रकार इसके जो इससे लड़ाई लड़कर इस पर काबू पाया जा सके और समाज को बेहतर बनाया जा सके।
इससे लड़ाई लड़ी जाए। बिल्कुल, क्योंकि हम नहीं चाहते उड़ता पंजाब की तरह उड़ता मंगोलपुरी हो जाए। और बहुत अच्छा लगा ये इशू उठा है, उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द इस पर कार्रवाई हो और थोड़ा सा आप भी अपना एक्शन इसके खिलाफ और बढ़ाएं राखी, ये उम्मीद आज आपसे रखती हूँ।
बिल्कुल, हम एक्शन में हैं और जिस तरह से आज सवाल आ रहे हैं महिला सुरक्षा को लेकर, नशे को लेकर, तो मैं बहुत जल्दी लगता है कि एक दो दिन के अंदर पुनः जो है मैं दिल्ली पुलिस से दोबारा टाइम लेती हूँ और मिलती हूँ।
परफेक्ट। तो इसी तरह अगर आप लोग भी चाहते हैं कि किसी समस्या पर राखी और जल्दी से तेजी से एक्शन लें तो मुझे कॉल लगाकर बताइए। तीन नौ नौ दो सात नौ दो सात हमारा नंबर है। यह Dilli Meri Jaan, मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और मेरे साथ है मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। Good morning. भाई, हम तो चाहते हैं कि जब सवाल पूछे जनता तो नेता बच ना पाए, <laughs> इसीलिए हमने शुरू की है कैंपेन बोल दिल्ली बोल। नमस्कार, 92.7 big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan, मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और बोल दिल्ली बोल आप सबके लिए है। इस कैंपेन में आप बोलेंगे और सुनेंगे आपके विधायक। आज स्टूडियो में मेरे साथ हैं मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। आपके सवाल, आपकी समस्याएं, आपके सुझाव सुनने के लिए। सुनते हैं हमारे अगले कॉलर क्या कहना चाहते हैं।
नमस्कार ऋचा जी, मैं मंगोलपुरी से अजय बोल रहा हूँ। मैं राखी जी को विशेष रूप से धन्यवाद करना जो पिछले पंद्रह सालों से हम गंदे पानी पीने पे मजबूर थे, उन्होंने गली गली जाकर गलियों के पाइपलाइन को बदलवाया।
हम्म।
मैं धन्यवाद करता हूँ ऋचा जी, विशेषकर आपका भी कि हमारे विधायक जी से बात कराएं।
चलिए, थैंक यू अजय कॉल लगाने के लिए। एक कॉल आया, अच्छा लग रहा होगा। राखी, किसी ने आपको थैंक यू बोला है काम करने के लिए?
नहीं, बिल्कुल अच्छा लगने वा, वाली बात भी, और सिर्फ इसलिए अच्छा नहीं लग रहा है कि कोई धन्यवाद कर रहा है काम कराने के लिए, बल्कि विशेष रूप से इसलिए अच्छा लग रहा है कि वो लोग जो आ, मेरी नज़रों से छूट गए, जो एरिया मेरी नज़रों से छूट गया, उन्होंने मुझे बताया, आ, जो है अंडरलाइन कराया, विशेष तौर से सोलर लाइट की समस्या हो, कैमरे की समस्या हो, महिला सुरक्षा, नशे की समस्या हो, उनसे अब लगातार लड़ रहे हैं। और इनके सवाल सुनकर और जो है मेरे अंदर मजबूती आई है लड़ने के लिए कि मेरी जनता मेरे साथ है, मेरे स्थानीय लोग मेरे साथ हैं और उन्हें मुझ पर विश्वास है कि इन तमाम समस्याओं पर मजबूती से हम लोग लड़कर काबू पा सकते हैं।
चलिए, तो मंगोलपुरी के बहुत सारे सवाल आए लोगों के जिनके जवाब राखी बिड़लान ने दिए हैं। एक सवाल मेरा है जो कि हर हफ्ते हर विधायक से होता है, एमएलए फंड का इन्होंने क्या इस्तेमाल किया, कैसे इस्तेमाल किया, ये मैं इनसे पूछूंगी आपसे बस कुछ ही देर में। आप सुनते रहिए 92.7 big FM पर Dilli Meri Jaan, मेरे यानी ऋचा अनिरुद्ध के साथ। Good morning.
भाई हमारा भी दिल अक्सर ये पूछता है, जब इतनी सारी समस्याएं हम इस शहर में अपने आसपास देखते हैं कि हमारे दिल्ली का क्या होगा। इसीलिए हमने शुरू की है कैंपेन बोल दिल्ली बोल, ताकि हम जान सकें कि अलग अलग क्षेत्रों के विधायक दिल्ली के लिए आखिर कर क्या रहे हैं। 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं Dilli Meri Jaan, मैं हूं आपके साथ ऋचा अनिरुद्ध और आज हमारे साथ बोल दिल्ली बोल में जुड़ी मंगोलपुरी की विधायक राखी बिड़लान। सब लोगों ने सवाल पूछे भाई, अब एक सवाल तो मेरा भी बनता है राखी।
बिल्कुल।
चार करोड़ का एमएलए फंड होता है आपका मेरे ख्याल से ना, आपने अपने एमएलए फंड का इस्तेमाल किन किन कामों में किया है और क्या वो काम दिख रहे हैं, मतलब इसे फाइलों में तो नहीं है, दिखाई दे रहे हैं?
बिल्कुल, चार करोड़ का जो मेरा एमएलए फंड था पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है मेरा, और मैं तो सरप्लस में चल रही हूँ, एस्टिमेट्स बने हुए रखे लेकिन मेरे पास पैसा नहीं है।
ओह। हम्म।
और जहाँ तक बात अभी लास्ट कॉलर जो आपने सुना उसने मुझे थैंक यू बोला सीवर लाइंस चेंज कराने के लिए। तो हमने मंगोलपुरी में एक्चुअली प्रॉब्लम ये थी कि पैंतीस सालों से सीवर्स की और पानी की पाइपलाइन चेंज नहीं हुई थी।
हम्म।
सीवर की और पाइपलाइन, पानी की जो पाइपलाइन है वो इकट्ठी बिछी हुई है, तो वो जर्जर हालत में होकर पानी मिक्स आ रहा था, गंदा आ रहा था, जिससे जनता बेहद परेशान थी।
ओहो।
तो सबसे पहले फर्स्ट फेज में हमने थोड़े थोड़े एरिया में पानी की वो पाइपलाइन चेंज कराई है। उसके अलावा डेंस कारपेटिंग का जो रोड होता है वो रोड बनवाया है अपने सतहत्तर लाख रुपए की लागत से।
कहाँ पर है ये?
ये पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी को ओवरऑल कवर करेगा। हर वार्ड में, पैंतालीस वार्ड में भी बना है, छियालीस में भी, सैंतालीस में।
हम्म।
इसकी एनआईटी हो चुकी है, वर्क ऑर्डर होने वाला है। अब मानसून शुरू हो गया तो शायद इसे रोकना पड़ेगा क्योंकि रोड का काम है, फिर एकदम लोग बोलेंगे अभी तो बना था टूट गया, तो इसमें थोड़ा सी रुकावट इसलिए है।
हम्म हम्म।
और दो गांव लगते हैं मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में, एक छोटा मंगोलपुर गांव, बड़ा मंगोलपुर गांव। गाँव में भी ड्रेनेज और जो है गलियों का काम करवाया है। पार्कों में जो है आपका दीवारें और पार्कों का डेवलपमेंट का काम करवाया है। आ, मैं यही कहना चाहती हूँ कि ग्राउंड पर काम हो रहा है।
चलिए, और आ, सबसे मेरे ख्याल से प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए वो सीवर और जो वाटर पाइपलाइंस आप कह रहे हैं कि वो पूरी नई बिछाई जाए।
बिल्कुल वो प्रायोरिटी है।
हम्म।
देखिए, दिल्ली सरकार की अपनी प्रायोरिटी है पीने का साफ पानी जनता को दिलाना, और उस पर हम लगातार काम कर रहे हैं।
हम्म।
अगर लोग खुश नहीं होते तो वो ऑन एयर धन्यवाद क्यों करते।
<laughs> चलिए, मैं भी आपको धन्यवाद कहूंगी, आप हमारी इस कैंपेन का हिस्सा बनी, अपने इलाके के लोगों के सवाल जवाब लिए।
मैं आप लोगों का, स्पेशली ऋचा, आपका धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आपने इतना सुंदर कैंपेन चलाया है कि विधायक काम तो करते हैं लेकिन हो जाता है छोटा मोटा एरिया छूट जाता है, कुछ सवाल या चीज़ें नज़रअंदाज हो जाती है, लेकिन आपके इस शो के माध्यम से वो चीज़ें हम सुन पाते हैं, लोगों के नंबर हम लोगों को आप देंगी, वो ज़्यादा बेहतर है कि उनसे खुद मैं स्वयं कनेक्ट होकर उनकी समस्याओं का निवारण कर सकूं।
हम्म।
और दोबारा 92.7 Big FM का बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू सो मच. चलिए, इसी के साथ आज ऋचा अनिरुद्ध को इजाज़त दीजिए। अगर आपको अपने इलाके के विधायक से कोई शिकायत है, कोई समस्या उन तक पहुंचाना चाहते हैं तो हम एसएमएस कीजिए बिग स्पेस डीएमजे अपना एरिया और भेज दीजिए 55454 पर। कल सुबह आठ बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। Till then bye bye, take care.